अस्हाप अलेकुम दोस्तों मेरा नाम है जांगिर और आप देख रहे हैं electrical tricks दोस्तों आज कि हमारी वीडियो टॉपa के कि होस्टिल की wiring हम किस तरीके से करते हैं व्योस्टिल वायरिंघ कैसे की जाती है और यह एक खेन इन्ट्रव्यू कोश्चान भी होता है किस तरीके से करनी है हमने क्या करना है हमने सबसे पहले स्टार्ट करेंगे अपने होल्डर की वाइरिंग तो मैं यह पहला होल्डर लेता हूं और होल्डर जो है हमाय में इसमें हम अमोमन फेज लगाते हैं इस वाले टर्मिनल में और यह साइड वाले टर्मिनल में हम लगाने के लिए हमने क्या करना है? फेस की वायर हम बीच वाले टर्मिनल पर लगाते हैं, जबाब हमने इसको उपड़ से बंद कर लेना है, कुछ इस तरीके से, और यहां पर हमारे इस होल्डर की वायरिंग मुकमल हो गई, होल्डर को हमने बंद कर लेना है, अब हमने क्या चीज समझने हैं, यह जो फेस है, इसको फिलाल हम छोडते हैं, यह जो न्यूटरल है हमने इसको, जितने भी ओल्डर हो, जितने भी रूम हो हमारे पर होस्टिल में, यह तीन रूम है, और यह तीन अलग-अलग रूम है, अलग-अलग यहां पर सुज लगे हैं, अब हमने क क्क्टने चुटने भी वोल्डर होंगी उन सब कि यपने तरीके वाइट निकलनी और नौन्न में सकतमरी स्थाइब कॉमन कर लाना है नीजमे पार आतमникомकि कि यह यहां कॉनम करते हैं क्लश को देना है है उसको भी हमने इसी नेजल के आप म sürब कोमन करना है जैसा हमने सब्सक्राम हाल में किया है इसमें भी हम ने यहीं करना है हमने इस वैर को भी भाड निकाल लेना है केप से ओंध यहाँ हमने फिस्क कि बैर लगनी है और फिस कि बैर हमने वहीं लगा निइंग मने उस वाले बश्राओं गदय session मैस के किमणने अगले ऑल्डर की तरफ बढ़ना है और यहां पर हमने क्या करना हम यहां पर भी नीटरल इस वाले पॉइंड में लगाने के बाद यहीं से हमने मैं नेटरल द्रफ दिसमें नीटरल कि सप्लाई देने होगी यह निटल जो हमने यहां पर लगाया है यह कॉमन हो गया और यह हमारा मैं नीटल आजाएगा इंकमिंग ने तो यहां हम मैं सप्लाई देंगे इसको और उसके बाद हमने यह अपने लास्ट फोल्डर पर भी तेस की वायर लगा नहीं है जैसे हम बकाया दो होल्डर में लगाते हैं तो दोस्तों यह तीनों की एक एक वायर आ गई और हमने न्यूटल को कॉमन कर दिया है यह हमारा इंकमिंग मैं न्यूटल बन गया अब जैसा मैंने आपको शुरू में मताया है यह हमाएं बाद तीन टूवेस होई जवे लेबिल है अब इसमें हमने का पर वायर लगानी है इनकी होल्टर की हमने लगानी बीच वाले टर्मिनल पर अब यह वाला तो इस ओल्डर को कंट्रोल करेंगा यह रूम नंबर मन में लगावा होंगा होस्टल में और यह बल्ब भी रूम नंबर मन में लगावा होगा यह रूम नंबर टू का सोई जाए और यह रूम नंबर हम इसी तरीके से यह रूम नमब्र थ्री का खोल्डर ओर मद सोई जाई है इसके पीनों के common point में हमने अपने light की वायड लगा दी है ठीक है दोस्तों अब हमने क्या करना है हम ने इनके उपरवाले जो प्रइड में इनको पॉमन करना है उसका क्या परीक है आने क्वाइड लेनी है यह उपर वाले पॉइंड में लगानी आ एक और लेनी है कि इसको यहां पर पॉमन करना है इस तरीके से थेकिन दोस्तों अब आमने क्या करना इसके नीचे वाला पॉयंट भी कॉमन करना ठीक है दोस्तों इसको एक दफा समाझ लेते हैं, न्यूटल हमने comment कर दिये, तीनों बल्म हमने comment में लगा दिये, इन टूवे सोईच के, और उपर वाले और नीचे वाले हमने टर्मिनल इनके comment कर दिये, वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक ज जो हमारा master switch होगा, यहां wiring इसकी complete होने के माद हमने यह वाले switch लिया है, यह हमारा master switch है और यह हमारा warden room में होगा, यह तीनों switch हमारे होंगे, अलग-अलग room में, और यह हमारा एक warden room में होगा, जो इन सब को control करने की सलायत रखता है, इसकी wiring किस तरीके से करनी है, दोस्तो इसकी wiring करने के लिए, जो हमने यह नीचे वाले wire लगाई है, तीनों terminal जो हमने नीचे वाले common किये हैं, यहां पर हमने एक wire on लगाने है, खुछ अस तरीक हैंदा, इसको लगाना है हमने, यह हमारा single waste होईजे, जैसे हमारे two waste होईजे, यह single waste होईजे, तो इसको हमने लगाना है single waste switch के नीचे वाले terminal में, ऐसा है, यह लगाने के बाद हमने एक wire on लेनी हैं, और यह हमने लगानी है जो हमने उपर वाले terminal common कि हैं, एक wire हमने यहां लगानी है बुआि अपर इसका दूसरा जो चिर लगाने वह हम सिंगल वे सोईच के उपर वाले टर्मिनल में लगाना है ने गवले нетनी है उपर वाले में नहीं देनी है हमने इसके सिंगल वे स्वीच के नीचे वाले टर्मिनल में देनी है इसकी वाइरिंग मुकमल हो गई है अब मैं इसमें तीनों एलेडी अपने बल्ब लगाता हूँ इस सर्किट को सीधा करता हूँ और यहां से इसको मैं सप्लाई दे के आपको चेक कर वाता हूँ यह किस तरीके जबर कर रहा है दोस्तों मैंने इसको सीधा भी कर दिए और मैंने इंगमिंग सप्लाई भी इसकी जोड़ दिये मैं सकांट कर लेता हूँ सप्लाई को यहां से फिर मैं आपको चेक कर वाता हूँ इसमें होता है यह हमारा रूम नंबर 1 में लगा है तीं नुम में लगाव है यह जो रूम नंबर 1 में है वो स्टूडंट अगर छेड़ यह कर सकते अपनी वर्दाइद और इसको ऑफ भी कर सकते हैं इसकी तरीकें फे तीनों रूम में यही पोजिशन होगी लेकिन जो वो चाहिए उसको आन करेंगा और उसके बाद यह तीनों मटन जो हैं हमारे पाद तीनों सोईज हैं इनका कोई काम नहीं बचता तो जो एक्सेस होती है ऑन या ओफ करने की वो अब इसको off position में रखे या on position पे ये तीनों on ही रहेंगे अब इसको जब वो off position पे छोड़ देता है कोई भी student तो warden जब इसको off करेगा यहां से तो वो off हो जाएगा जो on position पे रखे वे होंगे वो on ही रहेंगे वो अपनी मर्दी के मताबिक इस तरीके से इसको on ही off करता रहे वीडियो अगर पसंद आई यह उन्हों वीडियों को लाजमी लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा